वेलकम तो बोल एक्जाम बेस्ट ओफ लग फॉर एक्जाम्स सब्सक्राइब दबोल एक्जाम्स अलसो प्रेस दबैल आइकन हेरी जो टीचर एलेट स्टार्ट दग्लास दफरस्ट इज फर्स्ट क्वेशन है अलो धातूं के लिए डैश रिवेट प्रयोग की जाती है ऑप्शन दिये है फ्लैट हैट स्नैप हैट मिश्रूम हैट सिंकिंग हैट तो इसका राइट अंसर है फ्लैट हैट नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट सभी इसका right answer है goal next question है बुडरफ की का नीचे का हिसा dash होता है option दिये हैं बृताकार अर्द बृताकार चप्ती उप्रोक्त सभी तो इसका right answer है अर्द बृताकार next question है locking plate पर dash खांचे बने होते हैं option दिये हैं 4, 6, 5, 7 तो इसका right answer है 6 option number A next question है fly nut को dash net V कहते हैं तो इसका right answer है being nut next question है check net की दोनों side देश पर चेंपर की होती है option दिये हैं 50 degree पर B option दिये है 40 degree C option दिये 30 degree D option दिये 20 degree तो इसका right answer है 30 degree next question है अधिक कंपन भाली जगा पर dash washer प्रियोग की जाती है option दिये है spring washer, plane washer, मोटी, पतली तो इसका right answer है spring washer next question है next question है stud का dash नहीं होता option दिये हैं चूडी, प्रियोग, head, प्रियोग सभी तो इसका right answer है head next question है stud प्राया, dash के बने होते हैं option दिये हैं cast iron, पिटवा लोहा, gun metal, mild steel तो इसका right answer है mild steel next question है dash बाली जगा पर spring बाश्र प्रियोग की जाती है option दिये हैं अधिक कंपन, हिलने, घूमने, प्रोक सभी तो इसका right answer है अधिक कंपन बाली जगा पर next question है केसल नट के head पर dash बनी होती है option दिये हैं मोटी, पत्ती, कॉलर, चूडियां, प्रोक सभी तो इसका right answer है कॉलर next question है नर्ड नट की प्रिदी पर dash की होती है option दिये हैं चूडियां, मोटे निशान, नर्लिंग, टर्निंग तो इसका right answer है नर्लिंग next question है slotted nut, dash nut की भांती होता है option दिये है hexagonal, kessel, dome, cap तो इसका right answer है kessel nut next question है निमन मैंसे किस nut की प्रिवाः प्रिदी पर दो पंकुडी बनी होती है option दिये है nerd nut, dome nut, fly nut, flan nut तो इसका right answer है fly nut next question है locking plate, locking device में कितने नोच बने होते है option दिये है 2, 4, 5, 6 तो इसका right answer है 6 next question है चप्टी सैडल की किस प्रकार के कारियों में उचित है option दिये है हलके option B है अर्द वृतकार option C है भारी कारियों में option D है और प्रोक सभी में तो इसका right answer है हलके कारियों में next question है वाइलर में निमन में से किस रिविट का प्रियों किया जाता है option दिये है pan head taper ribbit pan head ribbit flat head ribbit conical head ribbit तो इसका right answer है pan head taper ribbit next question है hexagonal head bolt कितने पहलु बाला होता है option दिये है 2, 4, 6, 8 इसका right answer है 6 nut bolt निमन में से किस size में मिलते है option दिये है mm cm, meter, km तो इसका right answer है mm mm मिली मीटर में next question है LN screw को खोलने वक कसने के लिए निमन में से किस का प्रियों किया जाता है option दिये है page case, key, pipe wrench, LN key तो इसका right answer है LN key next question है चतों पर सीमेट चादरों पर GI sheet आदी को fit करने के लिए किस bolt का प्रियों किया जाता है option दिये है cup head bolt, hook bolt, square, eye bolt तो इसका right answer है hook bolt next question है Jeev head की क्या विशेशता होती है option दिये है इसमें screw लगते है इसमें एक head होता है ये अर्थ बृतकार होती है ये taper नहीं है इसमें एक head होता है next question है check net की दोनों साइडे किस कोण पर champer की होती है option दिये है 30 degree, 60 degree, 90 degree, 180 degree तो इसका right answer है 30 degree next question है ribbit की धात, किस धातू के बने होते है option दिये है mild steel, aluminium, pitwa, loha, ane, alloy, pitil, tamwa, उप्रोक्त, सभी इसका right answer है उप्रोक्त, सभी next question है square net का उप्री भाग कितने degree पर champer किया जाता है option दिये है 15 degree, 30 degree, 50 degree, 60 degree इसका right answer है 30 degree तो आज के लिए इतना ही now by friend subscribe for more video and keep connected, bye